Hey everyone, welcome back to my another hair care video. आज आपके साथ आफ्टर हिना अपने बालों को कैसे ट्रीट करना है वो रेमेडी शेयर करूंगी, जिससे कि आपके हिना का कलर बहुत ही पक्का रहेगा। और अभी मैंने रिसेंटली आपके साथ ये वाला वीडियो शेयर किया है कि इस मेथड से आप सर्दियों में या फिर ठंड के मौसम में या जिन लोगों को हिना लगाने से ठंड चढ़ती है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो वीडियो है मेरे चैनल पे ऑलरेडी लाइव है, आप देख सकते हो। देखो, सबसे पहले मैंने क्लियरली यहाँ पे सफ़ेद रूट्स भी दिखा रही हूँ और ये वीडियो ना उस वीडियो का एक क्विक रिकैप मैं आपको दिखा रही हूँ। तो पूरा कंप्लीट डिटेल वीडियो देखना चाहते हो तो नीचे मैं लिंक दे दूँगी, आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे हिना अप्लाई कर लूँगी अपने सफ़ेद बालों पर, बहुत ही पतला पतला सेक्शन लेते हुए, और अच्छे से बिल्कुल थिक कोटिंग में मैंने मेहंदी को लगाया है। और इसको मैंने तीन घंटे लगाकर छोड़ा। लगाने के बाद आधे पौने घंटे के बाद पॉली बैग से कवर कर लिया, तीन घंटे रखा, बिना शैम्पू के हेयर वॉश करना है। और उसके बाद अब आफ्टर रिजल्ट भी एक क्विक रिकैप में दिखा देती हूँ। ये देखिए, सफ़ेद बाल जिन रूट्स पे दिख रहे थे वहाँ बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे, प्रॉपरली कलर चढ़ जाता है। तो जो लोग ये कहते हैं कि हमारा हिना से कलर नहीं चढ़ता, उनके लिए है वो वाला वीडियो। अब आज बता रही हूँ कि हिना तो लगा लिया, कलर भी आ गया, अब उसको रिटेन कैसे करना है। तो आज आपके साथ एक ऑयल शेयर करूंगी। ऑयल में ज़्यादा बिल्कुल झंझट नहीं है, बनाने का नहीं है, लगाने का नहीं है। हाँ, लेकिन इतना है कि जब आप पानी से अपने बालों को धो लेते हो, शैम्पू बिल्कुल नहीं करना है, और जब बाल आपके सूख जाएं तब आप अपने बालों में ये ऑयल लगाओ। तो सबसे पहले लेना है आपको सरसों का तेल। सरसों का तेल मैंडेटरी है। साथ में डालिए कैस्टर ऑयल। जिन लोगों के भी बाल बहुत ज़्यादा झड़ने की प्रॉब्लम है ना, हिना से ड्राई हो जाते हैं, उनके लिए कैस्टर ऑयल बड़ा अच्छा है। आपने देखा मैंने सिर्फ पानी से बालों को धोया और मेरे बाल इतने स्मूथ, सॉफ्ट, सिल्की हो गए। मेरे बाल हिना से कभी भी नहीं झड़ते, कभी भी रफ एंड ड्राई नहीं होते। अभी ये सरसों के तेल में कैस्टर ऑयल मिला के आपको रखना है तवे पर। आप जितना बालों की लेंथ के हिसाब से ज़रूरत है उतना सरसों का तेल ले लो, एक से डेढ़ चम्मच कैस्टर ऑयल डाल दो। उसके बाद इसको तवे को गर्म करके उसके ऊपर एक से दो मिनट के लिए रख दो। जब आपको लगे कि तेल हल्का सा वार्म हो गया है ना, तब आप कटोरी को हटा लो। इसीलिए आप इसको स्टील की कटोरी में करिएगा और वार्म ज़रूर करना है। अब देखो, अब शाम का टाइम है, सुबह मैंने हिना लगाई थी, बाल धो लिए, बाल सूख गए। अब शाम को मैं यहाँ पे ऑयलिंग करूँगी बालों में, और हो सके तो आप 24 घंटे तक इस ऑयल को अपने बालों में लगे रहने दो, नहीं तो 12 से 15 घंटे ज़रूर लगे रहने दो। तो देखो, अब मैं फिर आपको एक बार दिखा देती हूँ कि प्रॉपर हिना का कलर चढ़ा हुआ है।
क्योंकि ऐसा ना लगे कि मैं वीडियो फेक बना रही हूँ या फिर कलर कुछ और है या आता नहीं है, मैं दिखा कुछ और रही हूँ, ऐसा नहीं है। और बाल आप, आप देख सकते हो आपके सामने है क्वालिटी, कहीं से नहीं लग रहा है कि मैंने शैम्पू नहीं किया हुआ, ऐसा लग रहा है शैम्पू के साथ कंडीशनर भी किया हुआ है, लेकिन मैं नहीं करती। अब हर एक रूट्स में जिस तरह हमने हिना लगाया था ना पतले पतले सेक्शन में, बिल्कुल उसी तरह से हम ऑयल लगाएंगे, अच्छे से मसाज करेंगे ऑयल के साथ। और सरसों का तेल इसलिए लगाया जाता है हिना के बाद जिससे कि वो एक थिक कोटिंग बना देता है। तो जब आप शैम्पू करोगे ना 24 घंटे के बाद, तो आपके बाल में ना हिना एकदम से वॉश आउट नहीं होगी। तो इस तरह देखो मैंने लगा लिया, मसाज कर ली, बन बना लिया और फोरहेड के आगे भी आप अच्छे से लगा लो। और इस ऑयल से जिन लोगों के बालों के झड़ने की प्रॉब्लम है ना, वो भी क्योर हो जाएगी। ना सिर्फ हिना के बाद आप लगा सकते हो, ये आप कभी भी लगा सकते हो शैम्पू से पहले। अब उसके बाद अगर इस तरह से बालों को आप किसी भी माइल्ड शैम्पू से अगले दिन धो लेना। तो अगर आप भी अपने बालों में हिना का कलर अच्छे से चाहते हो ना, तो आज का ये नुस्खा ट्राई करो। जो मैंने आपको क्विक रिकैप दिखाया है वो वीडियो आप डिटेल में देखिए। हिना लगाना शुरू कीजिए बिना केमिकल के, बिना किसी चीज़ के मेरे बालों में इतना अच्छा कलर आता है, तो बताइए क्या ज़रूरत है केमिकल वाले कलर्स की। तो अच्छा लगा वीडियो, जाते जाते लाइक देना मत भूलना। फिर मिलती हूँ, बाय बाय।